हेलो जी, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो देखिए, रमज़ान का महीना शुरू हो चुका है, कभी उसमें खाने की प्रिपरेशन, कभी उसकी डेकोरेशन। तो ये देखें, ये हमने रमज़ान की डेकोरेशन करी थी और इस डेकोरेशन में ये ट्री का रीज़न मैं आप सबको आप सब लोग के साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगी, क्योंकि जब क्रिसमस था तो मेरी बेटी बहुत फैसिनेटिंग थी कि मुझे ये क्रिसमस ट्री चाहिए। तब मैंने उसे प्रॉमिस किया था कि मैं तुम्हें रमज़ान में क्रिसमस ट्री तो नहीं, हाँ रमज़ान मून ज़रूर बना के दूँगी, और इसलिए मैंने इसमें बनाने की कोशिश करी और अल्हम्दुलिल्लाह ये फाइनली बन के एक अच्छा सा मून तैयार हो गया। और साथ में इसमें मेरे हस्बैंड ने मिलके इसमें थोड़ी लाइटिंग और इसमें फाइनल टच दिया। तो आप सब लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे बच्चों को आपको अगर अपने दीन इस्लाम के करीब लाना है तो आपको उनकी जो तरबियत है वो घर से स्टार्ट करनी होगी, क्योंकि यहाँ पे वो इन्वायरमेंट नहीं है कि बच्चा मस्जिद जाए रोज़ाना या लोगों को आते जाते देखे तो वो सीखे। सो ये सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं कि आप बच्चों को कितना इन सारी चीज़ में इन्वॉल्व करना चाहते हैं। उनको कुछ इन्वॉल्व करने के लिए हमें कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करनी पड़ती हैं जिसमें बच्चों का इंटरेस्ट डेवलप हो, उनको लगे कि हाँ ये कुछ चीज़ है, ये हमारे इस्लाम से, हमारे रिलीजन से रिलेट करती है। तो देखें, ये बस एक बच्चों के लिए डेकोरेशन थी, लेकिन finally it comes out very nice. So मैंने सोचा आप लोग के साथ शेयर करना चाहिए। तो ये रही हमारी रमज़ान की डेकोरेशन। और इसका एक और रूल हमने बनाया है कि इसमें रमज़ान में स्टार्टिंग में एक गिफ्ट आया है बच्चों के लिए, जो कि इस मून से निकला है और जो कि किसी एंजल ने दिया है, और एक आएगा अब इनके पास ईद वाले दिन गिफ्ट। तो इससे मुझे लगता है कि बच्चों में इंटरेस्ट रहेगा, उनको ये नहीं रहेगा कि बाकी सारे लोग क्रिसमस ट्री बनाते हैं उनको गिफ्ट मिलते हैं, क्योंकि बच्चों की एज अभी ऐसी है ना कि उन सारी चीज़ों को आप वर्बली बताएंगे तो समझ में नहीं आएगा, इसलिए उनको थोड़ा प्रैक्टिकली उनको इंटरेस्टिंग करके उस चीज़ को बताने में वो समझते हैं। तो बस ये था, आज बच्चों को घर इस स्कूल ड्रॉप किया पहले, फिर दूसरे बेटे को मैंने डे केयर ड्रॉप किया, उसके बाद आज मुझे जाना था आइकिया। तो आइकिया मुझे कुछ ख़ास नहीं, बस ऐसी विंडो शॉपिंग करनी है, लेकिन उसमें मुझे पता है कि मुझे कुछ ऑर्गेनाइज़र्स चाहिए थे। तो ये देखें स्कूल आप, यहाँ पे अभी टेम्परेचर ठीक है बट फिर भी आज काफ़ी विंडी था, तो बच्चे को कर दिया है ड्रॉप। तो अब हम इसके बाद चलते हैं आइकिया। और आइकिया में आज वीक डे है, ऑल दो वीक डे है फिर भी इतनी ज़्यादा यहाँ पे रश था, तो इसलिए मैं वहाँ पे कोई भी ऐसी वीडियो शूट नहीं कर पाई। लेकिन इंशाल्लाह मैं आपके साथ जो भी सामान लाई हूँ वो आपके साथ अभी शेयर करती हूँ।
तो और वहाँ पे काफ़ी अच्छी डील चल रही है इस टाइम, अभी स्प्रिंग सेल स्टार्ट हो चुकी है, तो अगर आप चाहें तो आप उसको जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो ये देखें, ये मैंने आज बेसिकली मुझे कुछ ऑर्गेनाइज़र लेने थे, तो मैंने ये ड्रॉअर ऑर्गेनाइज़र लिए हैं। ये बड़े बड़े बैग मुझे अच्छे लगे, रीज़नेबल लगे, तो मैंने ये लिए हैं। जैसे आपके पास एक्स्ट्रा बेड शीट हैं, डोर कवर हैं या फिर ब्लैंकेट्स हैं, उनको आप ऑफ सीज़न में इसमें पैक करके रख सकते हैं। उसके बाद ये छोटे छोटे ऑर्गेनाइज़र हैं पैकेट टाइप के, इसमें मुझे रखना है बच्चों के आर्ट एंड क्राफ्ट, जो कि हर रोज़ स्कूल या डे केयर से आता है और वो बहुत मैच करता है। इन सबको मुझे उन सबको इसमें रखना है। उसके बाद ये छोटे छोटे ऑर्गेनाइज़र हैं, इनको भी मुझे लगता है कहीं ना कहीं यूज़ हो जाएंगे। और मैंने कुछ एक्स्ट्रा भी ले लिए क्योंकि आइकिया में आपको रिटर्न पॉलिसी काफ़ी अच्छी मिल जाती है, तो उसमें टेंशन नहीं होती है आपके कब आपको क्या रिटर्न करना है। उसके बाद ये कुछ ड्रॉर ऑर्गेनाइज़र वगैरह थे। अच्छा, तो आप लोग मुझे ये बताएं कि आपको भी लगता है कि आपके यहाँ इन्फ्लेशन इसी तरह बढ़ रहा है जहाँ जैसे कनाडा में है? एक्चुअली बहुत हर चीज़ इतनी ज़्यादा प्राइजी हो गई है कि आप सोच नहीं सकते। आप थोड़ा सा सामान लें, आपका बिल जो है हंड्रेड टू हंड्रेड से अबव जाता है। सो सर्वाइवल थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन बस यही है कि अल्लाह ताला ने जहाँ रोज़ी रखी है वहीं पे बंदे को रहना पड़ता है। उसके ये बाद ये थोड़े से और मैं बच्चों के रूम के लिए, वॉशरूम के लिए लाई हूँ हैंगिंग। तो मुझे ये सबसे अच्छा प्रोडक्ट लगा, ये है लॉन्ड्री के लिए ऑर्गेनाइज़र, और क्योंकि मेरी लॉन्ड्री में स्पेस कम है तो ये वहाँ पे काफ़ी अच्छे से सेट हो जाएगा। तो चलें, ये दो मैंने लिए हैं सोप डिस्पेंसर, ये भी बेस्ट क्वालिटी है और बहुत ही रीज़नेबल है, तो मैं कह सकती हूँ कि ये सारी चीज़ें आप एक बार देख सकते हैं। तो चलें करते हैं रमज़ान की प्रिपरेशन। रोज़े का टाइम ऑलमोस्ट होने वाला है, अभी बजा है एक, और मुझे कुछ चीज़ें फ्रीज़ करके भी रखनी है। तो उसके लिए मैंने पहले चिकन का कीमा लेके उसे बॉईल कर लिया था, उसके बाद मैंने उसे फ्राई किया। और रमज़ान में जैसे हम लोग के यहाँ रौनक होती है, वैसे यहाँ पे बिल्कुल रौनक नहीं होती। कभी-कभी दिल बहुत करता है कि काश हम लोग वहीं पे रोज़ा करते या फैमिली के साथ होते। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आप, मुझे लगता है कि बाहर रह के बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। तो आप लोग का क्या स्केड्यूल रहता है, कैसा लगता है आपको? यहाँ ज़्यादा अच्छा लगता है रोज़ा रखना या फिर अपनी सारी फैमिली के साथ, सब लोगों के साथ एक मिलकर रहना ज़्यादा अच्छा लगता है? I think काफ़ी सारे लोग होंगे जो कि मेरी इस बात से रिलेट करते होंगे कि जो ईद और रोज़े का मज़ा है वो अपनों के साथ ही होता है। लेकिन लीव this topic, <laughs> काफ़ी इमोशनल टॉपिक हो जाता है ये। तो चलें, ये मेरे मोमोज़ बन के तैयार हो गए थे। अब ये इसकी बन रही है चटनी। तो ये चटनी बनने के बाद मैं इसमें से कुछ जितने मुझे यूज़ करने हैं इतने मुझे रख मैं आज रखूँगी और बाकी की मैं कर दूँगी फ्रीज़, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि आप इतनी हेक्टिक हो जाता है दिन के, बच्चों को लाना, बच्चों को करना, फिर उसके बाद मेरा अपना कोर्स है और साथ में और भी इंगेजमेंट्स हैं, तो उनके साथ में सारी चीज़ों को मैनेज करना, और स्पेशली जब आपके पास कोई भी हेल्पिंग हैंड ना हो तो थोड़ा सा मुश्किल होता है। बट यही है कि आप धीरे धीरे चीज़ों को समझते हैं, उनको मैनेज करना आ जाता है, तो वो सारी चीज़ें ही फिर आपको इजी लगने लगती हैं। तो अब मेरी बारी थी दूसरा पैटीज़ बनाने के लिए। तो पैटीज़ का भी यहाँ पे शीट मिलती है, बस आपको ये करना है कि उसको रोलिंग पिन की हेल्प से उसको थोड़ा सा बड़ा कर लेना है और अपने अकॉर्डिंग उसके साइज़ को आप डिवाइड कर लें। तो ये शीट्स मिल जाती हैं, तो जो सारा बनाने का प्रोसेस है ये काफ़ी इजी हो जाता है। तो देखें इस तरह से मैंने इसको फिल करके रख लिया और आप इसमें जो भी शेप चाहें वो दे सकते हैं। इसको आप राउंड करना चाहें, स्क्वायर, जो भी। मैं ज़्यादातर जो ट्रेडिशनल पैटीज़ का शेप होता है ट्रायंगल टाइप का, वही देती हूँ। तो ये काफ़ी इजी होती हैं। उसके बाद आप बना के इसे ऊपर से इसमें एग ब्रश करके और आप इसको बेक कर लें चार सौ डिग्री पे थर्टी मिनट्स के लिए, और ये बहुत क्रंची और बहुत सॉफ्ट बन के तैयार होती हैं। तो उधर मेरी ये मोमोज़ वाली चटनी रह गई थी, तो मुझे इसे थोड़ा सा फ्राई करना था, वो मैंने कर लिया। अब नेक्स्ट बनाते हैं हम स्प्रिंग रोल, क्योंकि आज मैंने सोचा जब मैं नॉन वेज बना रही हूँ तो नॉन वेज की जितनी भी चीज़ें हैं मैं एक साथ इनको बना के फ्रीज़ कर दूँ। तो इस तरह से अब मैंने ये स्प्रिंग रोल बनाना स्टार्ट किया। स्प्रिंग रोल की भी शीट है, बस आपको उस पर बना के उसे शेप देना है और उसको अच्छे से इस तरह से कॉर्नफ्लोर के सॉल्यूशन से उसे बना के आपको अच्छे से बंद कर देना है ताकि कोई भी स्प्रिंग रोल बाद में खुले नहीं। तो चलें, ये मेरे सारे स्प्रिंग रोल भी बन के तैयार हो गए हैं, पैटीज़ हो गई, मोमोज़ हो गए। अब तो मेरी आज की ये सारी प्रिपरेशन कंप्लीट हो गई और अब साथ के साथ रोज़े का भी टाइम हो गया, तो चलते हैं, चलें करते हैं रोज़े की प्रिपरेशन। और इधर मैंने ये बटर भी बनने के लिए रख दिया है। अब देखिए रोज़े का टाइम होता है, उससे पहले बच्चों बच्चे रेडी होते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें इनको थोड़ी सी अच्छी लगती हैं। चिप्स हो गया, फ्राई हो गया, तो अच्छा लगता है, बच्चे खाते हैं, इंजॉय करते हैं रमज़ान में, तो अच्छी बात है। तो चलें इंशाअल्लाह ताला आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं। जब तक आप अपना ख्याल रखें, टेक केयर।